हेलो फ्रेंड्स, आज सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे pregnancy me chay ya coffee पीनी चाहिए या नहीं पीनी चाहिए। अगर पीनी चाहिए तो कितनी पीनी चाहिए, क्या हमारे बेबी के लिए या हमारे लिए pregnancy me chay coffee safe है। वैसे तो नॉर्मल हम लोग दो से तीन बार चाय या coffee पीते हैं, लेकिन जब महिला प्रेग्नेंट होती है तो उस समय सभी लोग बोलते हैं चाय या coffee कम पीनी चाहिए, pregnancy me chay ya coffee पीनी चाहिए तो कितनी मात्रा में पीनी चाहिए, ये सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। चाय या coffee क्यों नहीं पीनी चाहिए या क्यों कम पीनी चाहिए, क्योंकि जब महिला प्रेग्नेंट होती है तब उसको कभी कुछ तो कभी कुछ खाने का मन करता है, कभी चाय पीने का मन करता है तो कभी coffee पीने का मन करता है, कभी दो से तीन बार भी उससे भी ज़्यादा coffee पीने का मन करता है, चाय पीने का मन करता है, chocolate खाने का मन करता है, कोला पीने का मन करता है, ये सारी चीज़ों का मन करता है। लेकिन ये सारी चीज़ें आपके बेबी को नुकसान भी पहुंचा सकती हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखते हुए आप coffee या चाय का इस्तेमाल कर सकती हैं, क्योंकि चाय, coffee, chocolate एवं डार्क chocolate, कोला, इन सभी में कैफीन पाई जाती है जो आपके बेबी के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है, क्योंकि कैफीन आपके बेबी के पास जो ब्लड जाता है उसको रोकती है, आपके बेबी के विकास को रोकती है, बेबी अविकसित रहने के चांस हो जाते हैं। pregnancy के दौरान कैफीन का सेवन करना बहुत ही कम मात्रा में करना चाहिए। एक दिन में कैफीन का इस्तेमाल 200 मिलीग्राम तक करना चाहिए। एक दिन में 200 मिलीग्राम से ज़्यादा कैफीन का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। एक दिन में आप एक से दो कप चाय या एक से दो कप coffee का इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन याद रखना दोनों में से एक चीज़ का इस्तेमाल करना है, दोनों का इस्तेमाल नहीं करना है एक साथ। एक कप चाय या एक कप coffee पी सकती हैं। अब आप पता कैसे करेंगी कि मैं 200 मिलीग्राम तक ही कैफीन का इस्तेमाल कर रही हूँ या इससे ज़्यादा हो रहा है या इससे कम हो रहा है, तो मैं आपको बता रही हूँ, जिससे आप कैलकुलेट करके, आप अपना कैलकुलेशन करके इस तरह से चाय या coffee, dark chocolate, chocolate, cola इस तरह से आप इस्तेमाल कर सकती हैं। एक फ़िल्टर coffee में 140 mg caffeine होता है, इंस्टेंट coffee में 100 mg caffeine होता है, chocolate में 250 mg caffeine होता है, एक कप चाय में 70 mg caffeine होता है, वही कोला के एक कैन में 40 mg caffeine होता है।
इस तरह से आप कैलकुलेट करके चाय या coffee पी सकती हैं, chocolate खा सकती हैं। एक दिन में आप कितनी कैफ़ीन का इस्तेमाल कर रही हैं? अगर आप 200 सौ से ज़्यादा कैफ़ीन का इस्तेमाल एक दिन में करेंगी तो आपके मिसकैरेज होने के चांस बढ़ जाते हैं, लो बर्थ बेबी के चांस बढ़ जाते हैं। ये तो थे चाय coffee से आपके बेबी को होने वाले नुकसान, लेकिन आपको भी इससे नुकसान हो सकते हैं pregnancy के दौरान। अधिक चाय या coffee पीने से बेचैनी हो सकती है, घबराहट हो सकती है, जी घबराने लगता है, उल्टियाँ आने लगती हैं, चिड़चिड़ापन होने लगता है। ये सारी चीज़ें आपको भी फेस करनी पड़ सकती हैं अगर आप कैफ़ीन का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे pregnancy के टाइम पे, क्योंकि pregnancy के टाइम पे कैफ़ीन को हमारी बॉडी जल्दी से पचा नहीं पाती है, हज़म नहीं कर पाती है, जल्दी से निकाल नहीं पाती है, इसीलिए pregnancy में कैफ़ीन नुकसान करती है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। चाय, coffee, cola, chocolate, dark chocolate, इन सभी का आप इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन आप इसका एक सही अमाउंट रखें तो आपको इससे कोई भी परेशानी नहीं होगी। आपको आगे चल के इसका कोई भी गलत साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। बस आप अपना अमाउंट सही रखें और इसको सही तरह से आप खा या पी सकते हैं। अगर आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।